और आगे बढ़ते आपको बता दें कि बहुमत नहीं मिलने के सवाल पर अमित शाह ने बड़ा दावा किया। शाह ने कहा कि प्रधानमंत्री मोदी भारी बहुमत से सत्ता में वापसी कर रहे हैं। 400 पार के नारे पे शाह का बयान दिया। 400 सीट चाहिए क्योंकि राजनीति में स्थिरता चाहिए, भारत की सीमाओं को सुरक्षित बनाना है। बड़ा कदम उठाने के लिए 400 सीट की जरूरत नहीं, अभी भी बड़ा कदम उठा सकते हैं।
पॉलिटिकल चाणक्य कहते हैं, तो मैंने जब पहले आपसे पूछा था, अच्छा, पर लोग कहते हैं, आप ना नहीं माने तो भी, आ, जो अब अगर 272 नहीं आते ये तो आप सोचने को तैयार नहीं है, लेकिन पॉलिटिकल चाणक्यस जो हैं वो प्लान-बी जरूर बना के चलते हैं।
जो मैं हूं नहीं।
आप प्लान-बी नहीं बनाते?
प्लान-बी तब बनाना पड़ता है जब प्लान ए में 60% से कम संभावना हो।
कितनी संभावना है आपको?
मैं निश्चित रूप से मानता हूं कि 100% मोदी जी प्रचंड बहुमत के साथ जीत कर आएंगे। पूरा देश चाहता है इस देश सुरक्षित हो, ये देश समृद्ध हो, इस देश का दुनिया में सम्मान बढ़े, ये देश आत्मनिर्भर हो, ये देश विकसित भारत बने और हर भारतीय, चाहे गरीब से गरीब हो, चाहे कितना भी धनवान हो, ये सभी मानते हैं कि 10 साल में दुनिया में देश का सम्मान बढ़ा।
ये जो 400 पार का जो नारा था, क्या आपको लगता है वो भारी पड़ा है? क्योंकि 400 पार जो है उसकी वजह से बहुत सारी अटकलें लगी थी कि संविधान बदल देंगे, तानाशाही आ जाएगी।
निश्चित रूप से नहीं। संविधान बदलने जितना बहुमत हमारे पास 10 साल से है। आप क्या मानती है कि राहुल बाबा एंड कंपनी बोलेगी और देश मान लेगा? देश ने ही हमें बहुमत दिया है। देश की जनता को मालूम है कि मोदी जी के पास 10 साल से संविधान बदलने के लिए पर्याप्त बहुमत है। हमने कभी ये अप्रोच नहीं किया। हाँ, हमें 400 सीट जरूर चाहिए क्योंकि देश में राजनीति में स्थिरता लानी है। 400 सीट जरूर चाहिए क्योंकि भारत की सीमाओं को चौक चौबंद और सुरक्षित रखना है। 400 सीट इसलिए चाहिए कि देश को दुनिया में तीसरे नंबर का अर्थतंत्र बनाना है। 400 सीट इसलिए चाहिए कि जो थोड़े बचे कुछ गरीबों को अभी लाभ मिलना बाकी है, वो काम भी हमने पूरा करना है। हमें 400 सीट इसलिए चाहिए कि अभी भी हर घर में शुद्ध पीने का पानी पहुंचाना बाकी है। हमें 400 सीट इसलिए चाहिए कि इस देश के अंदर नेचुरल फार्मिंग के क्षेत्र में ढेर सारा काम करना बाकी है। 400 सीट इसलिए चाहिए कि हर 70 साल से ज्यादा आयु वाले व्यक्ति को 5 लाख तक का मुफ्त इलाज हम देना चाहते हैं। हमने 400 सीट का 10 साल में क्या उपयोग किया? धारा 370 हटाई, ट्रिपल तलाक हटाया, राम मंदिर बना और कॉमन सिविल कोड यूसीसी लेकर हम आए। हमने 400 सीट हमारी नहीं थी मगर पर्याप्त बहुमत था। इसका उपयोग हमने संविधान सभा ने जो देश को वादे किए थे वो सारे वादे पूरे करने में।
पर वो 272 से भी हो सकता था, 400 मतलब आपने जब 400 किया तो it looked like कोई बड़ा कदम उठाना है, इसलिए कोई, हाँ एग्जैक्टली।
नहीं, 400 और 272 से कोई फर्क नहीं पड़ता। बड़ा कदम उठाने के लिए 400 की जरूरत ही नहीं है, अभी हम उठा सकते हैं, मैं यही कहता हूं आपको। परंतु 400 सीट कोई भी व्यक्ति अपने काम का एक्सपांशन नहीं करेगा क्या? भारतीय जनता पार्टी अपना एक्सपांशन नहीं करेगी? देखिए, बहुमत का दुरुपयोग का इतिहास मेरी पार्टी का नहीं है। बहुमत के दुरुपयोग का इतिहास इंदिरा गांधी के समय में कांग्रेस ने किया था। आर्टिकल चेंज कर दिए, लोकसभा को एक्सटेंड कर दिया, इमरजेंसी डाल दी और कोई भी कारण के बगैर सवा लाख लोगों को जेल के अंदर 19 महीनों के लिए ठूंस दिया। हमने कभी इसका बेजा उपयोग नहीं किया है और ना कोई राहुल बाबा को इतनी गंभीरता से लेता है सिवा आपके।
पर सिर्फ राहुल गांधी नहीं, अरविंद केजरीवाल ने भी कहा है, ममता बनर्जी भी कह रही हैं कि अगर 400 लेके आते हैं या भारी बहुमत से आप जीत के आते हैं तो भारी बहुमत तो सिर्फ बहाना है, तानाशाही तो पक्का है।
देखिए, ये लोग अस्थिर सरकारें चाहते हैं। इसमें से किसी का भी पूरे देश की जनता पर, जनता का उन पर विश्वास नहीं, पूरे देश की जनता का विश्वास नहीं। इसलिए एक इंडिया अलायंस के नेता ने कहा कि हर हर साल हम एक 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 प्रधानमंत्री करेंगे।
ये कहा तो नहीं
मुझे जी कहा है, मैं नाम कहना नहीं चाहता। ये कहा है कि हर साल हम एक एक प्रधानमंत्री रिपीट करेंगे। ये देश में स्थिर सरकार ने कितने सारे फायदे किए हैं देश की जनता जानती है। 30 साल तक अस्थिर सरकारों का दर्द देश ने भी झेला है, देश के युवाओं ने झेला है। डेढ़ पीढ़ी पूरी निकल गई अस्थिर सरकारों में, देश कहां से कहां पहुंच गया। अब मोदी जी के नेतृत्व में दो टर्म स्थिर सरकार आई है और तीसरे टर्म ज्यादा स्थिर सरकार आए तो मैं मानता हूं देश की जनता मोदी जी के लक्ष्य के साथ है और इसी के लिए वोट कर रही है।
आप केजरीवाल जी को जो इंटरिम बेल मिया मिला है, आप इस सुप्रीम कोर्ट के फैसले को कैसे देखते हैं?
देखिए, सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर मैं कोई टिप्पणी करना नहीं चाहता, परंतु सुप्रीम कोर्ट के फैसले को जिस तरह से आम आदमी पार्टी, कुछ मीडिया के ग्रुप्स और ज्यादातर जर्नलिस्ट इसको केजरीवाल की विजय मानकर चल रहे हैं, मैं थोड़ी इसकी स्पष्टता करना चाहता हूं। इनकी प्ली सुप्रीम कोर्ट के सामने क्या थी? इनकी प्ली थी कि मेरी अरेस्ट ही गैरकानूनी है, मेरी अरेस्ट को रद्द कर दीजिए, मतलब मुझे यहां से बरी कर दीजिए। सुप्रीम कोर्ट ने नहीं माना। फिर प्ली को मॉडिफाई किया कि ठीक है चलो भाई, अरेस्ट रद्द करना छोड़ दीजिए, मुझे बेल दे दीजिए। सुप्रीम कोर्ट ने नहीं माना। सुप्रीम कोर्ट ने सिर्फ इतना कहा कि आपका चुनाव के प्रचार का जो मांग है इसको आप पूरा करिए, हम आपको इंटरिम बेल देते हैं और एक तारीख को आपको सरेंडर करना है। वहां तक न सरकार में कोई काम करना है, ना ऑफिस जाना है। अब इसको ये बड़ा विजय और क्लीन चिट मान रहे हैं। क्लीन चिट नहीं है, चार्जशीट पड़ा है अभी कोर्ट के सामने। और अगर उनको इतना विश्वास था तो सेशन कोर्ट में क्रॉसिंग डालते कि मेरे खिलाफ चार्ज ही गलत है।
वो तो अपने रोड शो वगैरह में कह रहे हैं कि आप मुझे वोट दे दीजिए, मुझे फिर जेल में कोई नहीं भेजेगा।
देखिए, अब ये तो सुप्रीम कोर्ट के जज साहब जिन्होंने इनको इंटरिम बेल दिया है उनको सूचना है, इसके बड़ा इनका कंटेम्प्ट और कोई हो नहीं सकता। क्या सुप्रीम कोर्ट देश का विजय पराजय के आधार पर गुनाह का निर्णय करेगा?